Green olympiad की इस वीडियो में आपका स्वागत है। इसे आप यूज़ कर सकते हो green olympiad की प्रिपरेशन के लिए। इसके अंदर आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है और कमेंट करके बताना है कि आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या है। तो जैसे ही स्क्रीन पर आपके सामने क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है what is the best way to manage solid waste. इस क्वेश्चन में आपसे बोला जा रहा है कि वेस्ट मटेरियल को किस तरह से एक अच्छे तरीके से हम मैनेज कर सके, इसका बेस्ट मेथड कौन सा है। चार मेथड दे रखे हैं, चारों मेथड में से आपको सही मेथड चूज करना है। ऑप्शन ए में आपको बोला जा रहा है कि waste collection, waste segregation, recycling, waste treatment, इस मेथड के बारे में यहाँ स्टेप्स दिए गए हैं। ऑप्शन बी में आपको बोला जा रहा है कि वेस्ट कलेक्शन, उसके बाद रिसाइकलिंग, वेस्ट सेग्रीगेशन और वेस्ट ट्रीटमेंट, ये एक प्रोसेस है। और ऑप्शन सी में आपको बोला जा रहा है कि वेस्ट मिनिमाइजेशन, सेग्रीगेशन, रिसाइकलिंग और उसके बाद वेस्ट ट्रीटमेंट। और ऑप्शन डी में आपको बोला जा रहा है कि waste minimisation, waste collection, segregation, waste treatment, यानी कि एक तरह से स्टेप्स दे रखे हैं, इनमें से बेस्ट स्टेप कौन सा है, बेस्ट मेथड कौन सा है, ये आपको चूज करना है। तो इस क्वेश्चन की अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो जो ऑप्शन सी दे रखा है ये बिल्कुल सही आंसर है। यानी कि सबसे पहले अगर हमारे पास कोई वेस्ट मटेरियल है, अगर उसे हमें मैनेज करना है, सबसे बेटर स्टेप तो ये है कि सबसे पहले हमें जो भी वेस्ट मटेरियल है उसे मिनिमाइजेशन उसका किया जाना चाहिए, उसके बाद उसका सेग्रीगेशन होना चाहिए, फिर रिसाइकलिंग होनी चाहिए और उसके बाद जो भी वेस्ट मटेरियल है उसका ट्रीटमेंट होना चाहिए। यानी कि ये जो स्टेप्स आपको दे रखे हैं ऑप्शन सी के अंदर, ये बिल्कुल करेक्ट स्टेप आपको गिवन है। तो करेक्ट आंसर यहाँ ऑप्शन सी आप चूज कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि name the waste treatment method in which thermal energy is extracted from waste. किसी भी वेस्ट मटेरियल से अगर हमें थर्मल एनर्जी जनरेट करना है तो कौन सा मेथड आपके अकॉर्डिंग सही हो सकता है, ये आपको चूज करने के लिए बोला जा रहा है। तो ऑप्शन ए में आपको बोला जा रहा है कि जब आप रिसाइकलिंग करते हैं किसी भी वेस्ट मटेरियल का तो उसके अंदर से आप थर्मल एनर्जी जनरेट करते हैं। ऑप्शन बी में आपको बोला जा रहा है कि लैंड फिलिंग एक प्रोसेस है जिसके थ्रू हम वेस्ट मटेरियल में से थर्मल एनर्जी को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। और ऑप्शन सी में आपको बोला जा रहा है इंसिरेशन एक मेथड है जिसमें से हम वेस्ट मटेरियल में से थर्मल एनर्जी को जनरेट कर सकते हैं, उसे एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। और ऑप्शन डी में आपको बोला जा रहा है कि आपके पास जो कंपोस्टिंग एक मेथड है जिसमें आप वेस्ट मटेरियल को थर्मल एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं, उसमें से निकाल सकते हैं। तो इन चारों ऑप्शन में से अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो जो ऑप्शन आपके पास ऑप्शन सी दे रखा है, यानी कि इंसिरेशन जो एक मेथड है जिसमें हम किसी भी वेस्ट मटेरियल को यूज करके थर्मल एनर्जी को जनरेट कर सकते हैं। तो यानी कि इस क्वेश्चन के अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो हम लोग सी आंसर को, सी ऑप्शन को चूज कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि from the below mention options which living organism help in Turning organic waste into manure. अब देखो इस क्वेश्चन के अंदर जो ये आपको पास चार ऑप्शंस दे रखे हैं, इन चारों ऑप्शन में से आपको एक ऑप्शन चूज करना है जो कि बेस्ट तरीका है जिसके अंदर हम किसी इन चारों ऑर्गेनाइजेशन को यूज करके हम किसी भी ऑर्गेनिक वेस्ट को तैयार कर सकते हैं। देखिए ऑर्गेनिक वेस्ट का मतलब ये होता है कि जब भी हम फार्मिंग वगैरह में यूज करते हैं किसी चीज़ को, एक तो होता है रेडीमेड खाद लेकर के आते हैं, ठीक है, और एक क्या होता है कि कोई ऐसी मटेरियल होता है जो हमें फार्मिंग वगैरह में हेल्प करता है, तो उसके रिगार्डिंग में क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो देखो यहाँ पे जैसे ऑप्शन ए दे रखा है, इसमें आपको बोला जा रहा है कि कॉमन जो हाउस फ्लाई है ये हेल्प करता है एक तरह से ऑर्गेनिक वेस्ट को तैयार करने में। और ऑप्शन बी में आपको बोला जा रहा है कि ब्लैक आंट यानी कि जो ब्लैक चींटियां वगैरह होती हैं ये हेल्प करती है। और ऑप्शन सी में आपको बोला जा रहा है कि अर्थ वॉर्म जो होता है वो हमें हेल्प करता है। और ऑप्शन डी में आपको बोला जा रहा है कि व्हाइट टर्मिनेट्स जो होते हैं ये इसका करेक्ट आंसर है। तो जैसे ये चार ऑप्शंस दे रखे हैं, अगर आपने केचुआ यानी कि अर्थवॉर्म को देखा होगा तो ये क्या करते हैं, मिट्टी वगैरह को एक तरह से अच्छे से कन्वर्ट कर देते हैं, एक वेस्ट को ऑर्गेनिक वेस्ट की तरफ से यूज कर सकते हैं इसे, जिससे कि खेती वगैरह करना थोड़ा ईजी हो जाता है। तो इस तरह से आप कह सकते हो इन चारों ऑप्शन में से करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि water is very important for humans and one of its important use is cooking. Which of the following methods of cooking is depend on water. देखिए हम लोग सभी जानते हैं कि जो वाटर होता है बहुत इंपॉर्टेंट है सभी के लिए, जितने भी ह्यूमंस हैं सबके लिए। और इस क्वेश्चन में आपसे बोला जा रहा है कि जैसे कुकिंग एक्टिविटी होती है उसके अंदर हम लोग वाटर वगैरह यूज भी करते हैं। तो एक ऐसे कुकिंग मेथड का आपके बारे में क्वेश्चन पूछा जा रहा है जिसके अंदर वाटर को यूज किया जाता है कुकिंग के पर्पस के लिए। तो जैसे यहाँ चार ऑप्शन दे रखे हैं, इन चारों ऑप्शन में से आपको करेक्ट आंसर चूज करना है। ऑप्शन ए में आपको बोला जा रहा है कि जब हम रोस्टिंग वगैरह करते हैं तो वो एक ऐसी कुकिंग है जो कि डिपेंड करती है वाटर के ऊपर। ऑप्शन बी में बोला जा रहा है कि ग्रिलिंग एक मेथड है कुकिंग का जिसमें हम वाटर के ऊपर पूरी पूरी तरह डिपेंडेंट होते हैं। और ऑप्शन सी में आपको बोला जा रहा है कि स्टीमिंग जो एक मेथड है जिसके अंदर हम वाटर के ऊपर डिपेंड होते हैं कुकिंग के लिए। और ऑप्शन डी में बोला जा रहा है फ्राई वगैरह जब हम करते हैं, यानी कि फ्राइंग एक मेथड है जिस जो टोटली डिपेंड है वाटर के ऊपर। तो इस क्वेश्चन के अगर करेक्ट आंसर की बात करें, जैसे आपके घर में इडली वगैरह अगर बनता हो तो आप लोगों ने देखा होगा इसे स्टीम करके बनाया जाता है। तो यानी कि एक ऐसा मेथड है जिसमें वाटर को कुकिंग के पर्पस के लिए यूज किया जाता है इस मेथड के अंदर। तो करेक्ट आंसर जो होगा वो आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, यानी कि स्टीमिंग एक ऐसा मेथड हो गया कुकिंग का जो टोटली डिपेंड करता है वाटर के ऊपर। वाटर से ही इसके अंदर स्टीम वगैरह करके हम लोग अपना फूड वगैरह तैयार करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि dash does not readily mix with water, यानी कि इनमें से कौन सा ऐसा मटेरियल है जो वाटर के साथ प्रॉपर तरीके से मिक्स नहीं होता है। ठीक है, जैसे मिल्क की बात करें, मिल्क तो मिक्स होता है या नहीं होता है, ये आपको गेस करना है। तो जैसे चार आंसर है, इन चारों आंसर में से सही आंसर क्या है ये आपको बताना है। तो ऑप्शन ए में आपको मिल्क के बारे में बताया गया, ऑप्शन बी में आपको बताया जा रहा है ऑयल, और ऑप्शन सी में आपको बोला जा रहा है कोल्ड ड्रिंक और ऑप्शन डी में आपको बोला जा रहा है विनेगर। तो इन चारों ऑप्शन में से अगर करेक्ट आंसर की बात करें, जो कि अगर हम वाटर को अगर मिक्स करें, इन सब चीज़ों को मिल्क के साथ अगर मिक्स करें तो प्रॉपरली मिक्स हो जाता है। ऑयल को अगर मिक्स करेंगे तो ऑयल मिक्स नहीं होता। आप इजीली देख सकते हो, आइडेंटिफाई कर सकते हो कि वाटर को और ऑयल में डिफरेंसेस आपको देखने को मिलेगा। लेकिन अगर आप कोल्ड ड्रिंक को करोगे ये भी मिक्स हो जाता है, विनेगर वगैरह यानी कि ये भी मिक्स हो जाता है। तो इस क्वेश्चन के अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो जो आपको ऑप्शन बी दे रखा है यानी ऑयल, ऑयल को अगर हम पानी वगैरह के साथ मिक्स करेंगे तो ये प्रॉपरली मिक्स नहीं हो पाता है। तो इस तरह से आप कह सकते हो कि इस क्वेश्चन का अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो ये आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। अब आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए कि आपने कितने क्वेश्चंस के आंसर बिल्कुल सही अटेम्प्ट करें, यानी आपका कितना स्कोर रहा है। इस तरह की और वीडियो देखने के लिए green olympiad की इस वीडियो को जरूर लाइक करिएगा। और green olympiad की प्रिपरेशन के लिए मैंने एक प्लेलिस्ट भी क्रिएट करके रखा हुआ है, उस प्लेलिस्ट में जाकर के आप green olympiad से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस हैं उन सब की प्रैक्टिस आप कर सकते हैं, ताकि आप green olympiad में अच्छे मार्क्स स्कोर कर सको। मेरा ये चैनल friendspreparation और MrKrishnaShah, इन दोनों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाना, ताकि आपको हमेशा लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन रिसीव हो सके। कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहते हो तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो। मेरी आईडी है at the rate mister Krishna Shah, जहाँ आप मैसेज करके अपने डाउट्स वगैरह डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हो। ठीक है, बाकी केंद्रीय विद्यालय के अगर आप स्टूडेंट हो तो मैंने एक ग्रुप भी क्रिएट करके रखा हुआ है टेलीग्राम पर, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जिस पे क्लिक करके आप उस ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लो। केंद्रीय विद्यालय से रिलेटेड सारी अपडेट टाइम टू टाइम मिल सके। तो thanks for watching, bye bye.